एक समय की कहानी है एक गाओं में ऐसा सराफ लगा हुआ था किसी लड़की का कहीं भी साधी नहीं हो रहा होता है तभी उस गाओं में एक ठोटा सा पर जागान और उसकी पत्निय और एक बेटी रहती है जिस बेटी भूत अच्छी खुफूरत रहती है उससे एक तुसरे लड़के से प्यार हो जाता है उभी इसे प्यार भूत करता है फिर वह अपने मा बाप से बात करता है तब इस गाओं के रापित गाओं का नाम की गाओं की लड़की वो रहती है उसके बाप मा कुस्सा होती है क्या हूँ अमा आप लोग ऐसे चौक क्यों गए अरे उस गाउं पर तो श्राप है श्राप उस गाउं की किसी लड़की से कोई शादी नहीं कर सकता यह अब कैसी बातों में विश्वास करने लगे हो यह सब बेकार की बात है इतना का कि मनुझ के पिता माच चले जाते हैं मैं शादी तो मीना से करूँगा और क्या है कटपुली गाउं का श्राप वो भी जान कर रहूँगा मनुझ चुपके से जूट बोलकर कटपुली गाउं में पहुँच जाता है उसे ऐसा नहीं लगता कि कोई बात है तभी मिना को पता चलता है कि मनुझ आ है मनुझ अपने दोस्ट बीपिन के गर रहता है तभी मिना वहां से जूट बोलकर खित के और जाने से वहां दोनों म गए? मुझे इसी बात का डर था. मतलब तुमको शाफ वाली बात पता थी? वो तो पूरे गाउं को पता है, यहां की लड़की से कोई शादी नहीं करता. पर ऐसा क्यों? क्योंकि शाफ लगा हुआ इस गाउं पर. या फिर बोलो हम गाउं की सभी लड़कियों पर? अरे पर क बताते हैं कि सालों पहले यहां एक लड़की रहती थी. वो बड़ी सुन्दर थी. लंबी, गोरी, लंबे-लंबे काले बाल और बड़ी-बड़ी आँखे. बहुत ही सुन्दर थी वो. उसको गाउं के बाहर किसी लड़के से प्यार हो गया था. पर वो लड़का था बोना. उस लड़की के घरवालों को जब ये बात पता चली तो उनुने उस लड़की को बहुत डाटा और उस लड़के से मिलने से साफ मना कर दिया. वो लड़की भी नहीं मानी. एक रात वो बोना लड़का उस लड़की को आधी रात में चुपके से लेने आया. पर उस लड़क उसे देखा पर वो कुछ ना कर सके हर पल उस लड़के की चीक चारों तरफ गुंचती थी किसी को भी उन दोनों पर तरस नहीं आया और एक दिन उस लड़की की शादी उस बौने लड़के के सामने दूसरे से तैक करवा दी गई ये बगवान ये तो बहुत बुरा हुआ बुरा तो उसके बाद हुआ जब वो लड़की फेरे लेते वक्त नीचे गिर पड़ी और उसके मुँसे झाग निकलने लगा उसने जहर जोखा लिया था वो तरबती हो इस बौने लड़के के सामने मर गई और वो लड़का चीकता रह गया उसके बाद वो लड़का पागल हो गया और बस यही बोलता रहता था कि अब उसके खांदान की क्या बलकि पूरे गाउं की लड़कियों की शादी नहीं हो पाईगी सब उस पागल की बात को मजाक में लेने लगे कि पागल ही तो है पर जब उसी लड़की की छोट मनोज मैं ऐसे अकेले भी मरी जाओंगी तो क्या करें मीना क्या इस श्राब से मुक्त होने का कोई हल नहीं हाई है न उस लंबी चुडैल की शादी उस बौने भूट से हो जाए तो हमारा गाउं इस ट्राब से मुक्त हो जाएगा मैं बुलाऊंगा उनको और मैं और छोटा बवना भूट की साधी करने के लिए सारे लोग अजीब चोक जाते हैं गाउं में बहुत बड़ा पंडाल गिरा देता है फिर वो लंबी चुडैल और नाटा भूट को पता चलता है किसके हिम्बत हुए इस गाउं में शाधी का टेंट लगाने की लगता है किसे की मौत आई है दोनों मिलकर जाते हैं तो देखते हैं गाउ में बहुत अच्छा पंडाल गिरा होता है दोनों वहाँ बाट कर आपस में बात करते हैं लेकिन पता नहीं चलता किसकी सादी है चारो ओर मिठाई और खुशी का महल होता है चारो ओर फूल पत्ते सभी सजे रहते हैं फिर देखक छोक जाते हैं आखर किसी की शादी की तैयारी चल रही है ये ये सब इन गौवालों की कोई साजश है ताकि वो हमसे उस लड़की को बचा सके पर ऐसा कभी नहीं हो पाएगा मेरी शादी नहीं हो सकी तो किसी की शादी नहीं होने दूगी मैं, कभी नहीं नाच गाने से बहुत खुश होते हैं और चारों और यही नाच गाने लगा रहता है फिर वहां आती है और सभी को देखती है धोलक बजाते रहो और गाने रुकने नहीं चाहिए वो आ गई है पस और अरते जब तक नाची गाती रहती है उदर चुड़ायल भी ठक कर अपना पाइल वहां रखकर वधिरे से चली जाती है तब ही वहां से मनोच आता है और फिर उस मीना से खुश कहता है देखा वो आई थी और उसने किसी को कोई नुकसान नहीं पहुँचाया हाँ वो तो आज ऐसे नाची है जैसे उसी की शादी हो हाँ क्योंकि सालो बाद आज उसने ये गीत संगीत सुना है चलो अब हमें कल का इंतिसार करना है कल मेहदी है तुम सब तयारी कर लेना हाँ मैं सब तयारी कर लूँगी तुम चिंता मत करो मिना सभी औरोटों को बुलाकर मेहदी की रसन पूरा करने लगती है सभी आप एक दुस्से को मेहदी लगाती है तब ही वहाँ लंबी चुड़ायल पहुंचाती है इनकी इतनी हिम्मत कल संगीत और राज मेहदी और आखिर यहाँ शादी किसकी है कोई भी तो दुलहन नहीं है यहाँ कितना शौक हुआ करता था मुझे मेहदी का बच्पन में मा के आगे कैसे हाथ आगे कर देती थी कि पहले मैं ही मेहदी लगाऊंगी आज भी बड़ा मन है कि मैं भी मेहदी लगाऊं अपने चुड़ायल एक मेहदी लेकर अपने हाथों मे अतना खुष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष शादी कल है, कल हमें उस लड़की को मारना है जिसके कल शादी होने वाली है हाँ मुझे याद है, अब बस मुझे कल का इंतजार है तुम ये मत सोचो कि मैं खुश हो तो मैं भूल गई हू सब मैं इस गाओं की किसी भी लड़की की शादी नहीं होने दूँगी अगला दिन होता है, चारो और खुशी का महोल होता है चारो और खाना पकरा होता है, फिर मनोज अपने पुरे गाओं वालों से बात चीट करता है फिर नाच गाने सबी होते हैं, चारो और खुशी का महोल होता है, तबी चुड़ायल देखो दो जरा, ऐसी शादी तो मैंने कभी नहीं देखी, पूरा गाउं शादी में शामिल है। जीते जी ना हो सका, वो हम अब करना चाहते हैं। यह सब तुम अपने श्राब को हटाने के लिए कर रहे हो। हाँ शायद, पर यकीन करो कि तुम्हारा दुख उससे बड़ा है हमारे लिए। मैं भी इस गाउं की एक लड़की से शादी करना चाहता हूं। और अगर ऐसा ना हुआ, तो शायद हम भी जी नहीं पाएंगे। तुम ही हमारी और हम जैसे लोगों की मदद कर सकते हो। ये श्राप अटाकर।